जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं Global Conflict. दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि नौ दिसंबर से चाइना और पाकिस्तान का एक एयरफोर्स के एक्सरसाइज हो रहा है। इस एक्सरसाइज को जहां पे चाइना के द्वारा भारत के खिलाफ रूप देने का प्रयास किया जा रहा है और भारत से लगे हुए बॉर्डर के नजदीक पाकिस्तानी एयरवेस में किया जा रहा है, वहीं पे आपको सुन के ये भी हैरानी होगा कि दोनों देश एक्सरसाइज में भाग लेने के बावजूद अपने मन मुताबिक अभ्यास नहीं कर पा रहा है, क्योंकि इस एक्सरसाइज में पाकिस्तान और चाइना दोनों का जरूरत होने के बावजूद एफ सिक्सटीन एयरक्राफ्टों को पाकिस्तान ना ही शामिल कर पाया और ना ही चाइना को उस एक्सरसाइज से कुछ ज्यादा बढ़ोतरी हासिल करने को मौका मिल रहा है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि क्यों पाकिस्तान और चाइना के इस एक्सरसाइज में एफ सिक्सटीन का जरूरत चाइना को महसूस हो रहा है और क्यों पाकिस्तान चाहते हुए भी इसे इस एक्सरसाइज में शामिल नहीं कर पा रहा है। तो जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, जहाँ पे एक तरफ चाइना और India के लद्दाख में झड़प चल रहा है और चाइना द्वारा इंडियन एयरफोर्स के जानकारी को हासिल करने का प्रयास किया जा रहा है, तो वहीं पे दूसरे तरफ इस प्रयास को और मजबूत करने के लिए पाकिस्तान के भोलारी एयरबेस में नौ तारीख से चाइना और पाकिस्तान का एक ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज शुरू हुआ है। दोस्तों, पाकिस्तान का ये bholari air base pakistan के सिंध प्रोविंस में है, जो India के गुजरात से काफी नजदीक है। बेसिकली दो हज़ार सत्रह में पाकिस्तानी एयरफोर्स द्वारा इस एयरबेस का निर्माण किया गया था और इस एयरबेस में पाकिस्तान द्वारा एफ सिक्सटीन एयरक्राफ्टों को भी तैनात किया गया था। पर आपको जान के हैरानी होगा कि जहां पे इस एक्सरसाइज के दरमियान एफ सिक्सटीन के जानकारी हासिल करना चाइना के लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, वहीं पे पाकिस्तान चाहते हुए भी चाइना को ये जानकारी नहीं दे पा रहा है। एक तरफ जहां पे चाइना का लद्दाख में भारत के साथ झड़प है, वहीं पे दूसरी तरफ साउथ चाइना सी में भी चाइना का झड़प दिन ब दिन बढ़ रहा है और साउथ चाइना सी के अंदर ताइवान और साउथ कोरिया दो ऐसा देश है जो एफ सिक्सटीन फाइटर एयरक्राफ्टों को बड़े मात्रा में इस्तेमाल करता है, जबकि जापान द्वारा भी बड़े संख्या में एफ सिक्सटीन के ही जापानीज वर्जन एफ टू का इस्तेमाल बड़े संख्या में किया जाता है। ऐसे मौके में चाइनीज एयरफोर्स को अगर एफ सिक्सटीन के मैन्यूवर्स के बारे में और ये एयरक्राफ्ट कैसे काम करता है उसके बारे में जानकारी हासिल होता है तो रणनीतिक तरीके से चाइनीज एयरफोर्स को काफी बढ़ोतरी मिलेगा और पाकिस्तान चाहता भी है कि ऐसे बढ़ोतरी चाइना को दिया जाए ताकि चाइना बदले में भीख में उसे कुछ पैसा दे। भोलारी एयरबेस में भी एफ सिक्सटीन तैनात है, पर इस एक्सरसाइज में एफ सिक्सटीन हिस्सा नहीं ले रहा है। दोस्तों, पाकिस्तान और चाइना का जो ये एक्सरसाइज है इसमें चाइना द्वारा जे इलेवन और जे टेन जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल किया जा रहा है, जबकि पाकिस्तान ने इस एक्सरसाइज में अपने मिराज थ्री और जंग फाइटर सेवनटीन ब्लंडर का इस्तेमाल कर रहा है। पर ऐसा क्या हुआ जो पाकिस्तान एफ सिक्सटीन का इस्तेमाल नहीं कर पा रहा है? दोस्तों, इसके पीछे भी कारण है अमेरिका। अमेरिका द्वारा ही एफ सिक्सटीन के इस्तेमाल के ऊपर रोक लगाया हुआ है और पाकिस्तान अगर अमेरिका के खिलाफ जाके एफ सिक्सटीन का इस्तेमाल करता है तो आने वाले समय में पाकिस्तान का सिचुएशन और भी खराब होगा। एक तरफ जहां पे डिप्लोमेटिकली पाकिस्तान आइसोलेटेड हो चुका है और पाकिस्तान के हर एक दोस्त देश उससे अपना हाथ दूर ले चुका है, वहीं पे थोड़ा बहुत जो अमेरिकी सहारा पाकिस्तान को मिला हुआ है उससे भी हाथ छूटने पे पाकिस्तान का सिचुएशन बद से और बदतर हो जाएगा।
दोस्तों मैं ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ऑलरेडी मिराज एयरक्राफ्टों को पाकिस्तान अपडेट नहीं कर पा रहा है क्योंकि फ्रांस ऐसा उसे करने नहीं दे रहा है, जबकि J F seventeen blunder already एक फेल एयरक्राफ्ट घोषित हो चुका है। दूसरी तरफ एफ सिक्सटीन भी पाकिस्तान बीते कई सालों से अपडेट नहीं किया है, फिर भी अमेरिका द्वारा थोड़ा बहुत स्पेयर पार्ट्स देते हुए इन एयरक्राफ्टों को उड़ाने लायक बना के रखा हुआ है। ऐसे मौके में अगर ये स्पेयर पार्ट्स का भी सप्लाई अमेरिका की तरफ से बंद कर दिया जाता है तो आप सोचिए कि पाकिस्तान का एयरफोर्स बिना एयरक्राफ्ट का कैसा दिखेगा। दोस्तों अमेरिका और पाकिस्तान के बीच में जब एफ सिक्सटीन एयरक्राफ्टों को लेकर दो हज़ार एक में डील हुआ था तब अमेरिका द्वारा शर्त रखा गया था कि इन एयरक्राफ्टों को कैसे और कहां पे इस्तेमाल करना है ये अमेरिका के शर्तों के ऊपर ही होगा। मतलब पाकिस्तान अपने मर्जी से इन एयरक्राफ्टों को ना ही किसी देश के एक्सरसाइज में इस्तेमाल कर सकता है और ना ही कोई ऑपरेशन में इस्तेमाल कर सकता है, एटलीस्ट ओपनली तो कभी भी नहीं कर सकता है। क्योंकि दो हज़ार एक में जब पाकिस्तान को इन एयरक्राफ्टों को दिया गया था तब भारत द्वारा ऑब्जेक्शन उठाया गया था कि अमेरिका इस तरीके से भारत के साथ दोस्ती आगे नहीं बढ़ा सकता है, जबकि दूसरी तरफ पाकिस्तान को हथियारों का सप्लाई बरकरार रखे। और भारत के इन शर्तों को देखते हुए पाकिस्तान को अमेरिका द्वारा इन एयरक्राफ्टों को खाली एक ही शर्त पे दिया गया था और वो था कि एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल ओनली अमेरिका के इंटरेस्ट में, मतलब अफगानिस्तान के अंदर चलने वाले लड़ाई में ही इस्तेमाल किया जाए। इवन पाकिस्तान इन एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल किसी भी देश के ऊपर हमले के लिए भी नहीं कर सकता है, चाहे वो भारत हो या फिर कोई और देश हो। और दोस्तों इन शर्तों के वजह से ही पाकिस्तान का हाथ अभी बंधा हुआ है और पाकिस्तान चाहते हुए भी अमेरिका के एयरक्राफ्टों का जानकारी चाइना को नहीं दे पा रहा है। एटलीस्ट फिलहाल ओपनली तो नहीं दे पा रहा है क्योंकि कोवर्टली पाकिस्तान द्वारा इसी का ही टेक्नोलॉजी चाइना को बेचा गया था, जिसके बलबूते पे चाइना द्वारा जे टेन एयरक्राफ्टों को भारी मात्रा में अमेरिकी डिजाइन के बेस पे बनाया गया। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।